राजमार किनारे इस्तित ग्राम बिर्जापुर का उपस्वास्त केंद्र डलागर का रूप दहार कर चुका है अब यहाँ डॉक्टर नहीं बलकि कुट्टे राज करते हैं जड़ा गोव से देखिए इस द्रश को यह द्रश है हाईवे केनारे इस्तित ग्राम बिर्जापुर के उपस्वास्त केंद्र का बरसों पहले जब उपस्वास्त केंद्र ग्राम बिर्जापुर में खुला गया तो लोगों में इस बात की खुशी थी कि उन्हें अपने उपचार के लिए शेर की लंबी धूरी तै नहीं करनी पड़ेगी बहराल उप स्वास्त्रकेंद्र इस गाहों में खुला और बाकैदा कुछ समय चला लेकिन स्वास्त्रि मिवाग की लापरवाही के चलते आज इस उप स्वास्त्रकेंद्र का क्या हल है जड़ा अपनी आखों से ही देख लीजिए ये उपस्वास्त किंद्र स्वास्त किंद्र नहोकर कोई कूला घर सा नजर आता है यहाँ पर अब लोगों के लिए डलाव घर बन चुका है पिछले 3 साल से स्वास्त मिवाग द्वारा उपस्वास्त केंद्र की और ध्यान ना दिये जाने के कारण अब ये उपस्वास्त केंद्र आवारा पशू, जानवर और घर की गंदगी का कुणा फैकने के लिए डश्ट बीन का काम कर रहा है ये उपस्वास्त केंद्र यहां पर लोगों ने अपने पालतू पशू बांद रखे हैं तो वहीं उपस्वास्त्र केंद्र के अंदर कुट्तो का राच चल लाए है कई बार गाउं के लोगों द्वारा इस उपस्वास्त्र केंद्र की देहने एस्थिती को देख कर मोखिक और लिक्त रूप से स्वास्त्र विबाग के अधकारे को शिकायत की गई लेकिन स्वास्त्र विबाग के अधकारी पिछले तीन चार साल से कुम्ब कर्मिन नीन सोय हुए है इस स्वास्त केंद के आजपार रहने वाले लोगों के लिए सुबदा तो हो गई है सुबदा इस बात की कि घर का सारा कूला बर्सों से यहां डाला जा रहा है लेकिन इस स्वास्त केंद की हालत देखकर गाओं के कई लोग दुखी है उनका कहना है कि इसकी साफ सफाई होनी चाहिए और इसकी मरम्मत कराय जाने बाद इसे फिर से सुचारू किया जाना चाहिए लेकिन स्वास्त विवाग के अध्कारी चुप बैटे हुए है तो आखिर क्यों इस स्वास्तरकेंद के हालत की संबन में एक ग्रामीर में इंचांग करी दी कब से बंद पड़ा है करी एक देड़ साल हो इसे एक देड़ साल से कौन सुनदा है और किसके पास जाए है जब कि स्वास्त केंद्रवारी घुदिया पड़ोस में यह यह स्यमौ अफिस में